ऑलराइट गाइस, बेसिकली आज इस वीडियो में part-2 देखेंगे c plus plus के अंदर friend function का। बेसिकली मैं बताना चाहूँगा कि friend function का मैंने part-1 completely upload कर दिया है। अगर अभी तक आप लोगों ने चेकआउट नहीं किया यार तो डेफिनेटली उसको चेकआउट करें। और मैंने उसके अंदर बताया friend function की डेफिनेशन, friend function के प्रॉफिट्स के बारे में प्रोग्राम भी बना के बताया। लेकिन आज हम part-2 के अंदर ये देखेंगे, हम दो class बनाएंगे सबसे पहले तो, और दोनों class के अंदर friend function को हम डिफाइन करेंगे। हम इसको जो इसकी प्राइवेट डेटा है उसको हम एक्सेस करने का ट्राई करेंगे। क्या हम कर सकते हैं ऐसा? बिल्कुल कर सकते हैं और देखते हैं कैसे कर सकते हैं। तो मैंने बताना चाहूँगा एक simple friend function dot C P P नाम से मैंने एक फाइल क्रिएट कर रखी है, और यार आप लोगों ने भी क्रिएट कर रखी होगी अगर मुझे फॉलो कर रहे हो तो। तो बहुत ही सिंपल है। और मैं यहाँ पे सबसे पहले लिखूँगा क्या, I N C L U D include, ठीक है। अब ये इंक्लूड लिखते ही मेरे सामने कैसे प्रेजेंट हुआ मैंने बता रखा। आप user snippets पर जाएं और यहाँ पे आप स्निपेट्स क्रिएट कर ले, और नहीं क्रिएट करना आपको आता है तो मैंने इसका वीडियो अपलोड कर दिया। c plus plus की सीरीज के अंदर आपको ये मिल जाएगा, वहाँ पे आप इस वीडियो को चेकआउट कर सकते हैं, ठीक है। बढ़िया, एक सिंपल मैं class क्रिएट करता हूँ एक्स, इसी के साथ साथ मैं class वाई भी क्रिएट करूँगा सिंपली, ठीक है। एक मैं class वाई भी क्रिएट कर लेता हूँ और मैंने वाई को भी यहाँ पे क्रिएट कर लिया। बढ़िया, मैंने दो class को क्रिएट किया है। इसके अंदर मैं सिंपली इंटीजर एक्स लिखता हूँ और मैं एक सिंपल इंटीजर ए ले लेता हूँ यार सिंपल, ठीक है। अब गाइस यार काफ़ी लोगों का डाउट ये आता है कि क्या हम जो बाय डिफ़ॉल्ट इसके अंदर डायरेक्टली पास कर रहे हैं data type like integer A, integer B, integer C, जो भी है, तो यार क्या ये बाय डिफ़ॉल्ट क्या इसका बेसिकली एक्सेस स्पेसिफायर कौन सा रहेगा? तो मैं आपको बताऊँ ना, तो ये बेसिकली बाय डिफ़ॉल्ट प्राइवेट होता है। आप यहाँ पे प्राइवेट लिखो या ना लिखो इसका कोई मतलब नहीं है, और मैं नहीं लिख रहा हूँ क्योंकि बाय डिफ़ॉल्ट class है वो आपकी डेटा टाइप्स को प्राइवेट ही मानती है जब तक आप उसमें एक्सेस स्पेसिफायर का यूज नहीं करते हो। तो मैंने सिंपल एक इंटीजर ए लिया प्राइवेट टाइप का, इसी के साथ साथ मैं पब्लिकली एक एक्सेस स्पेसिफायर ले रहा हूँ जिसके अंदर मैं सिंपली एक function पास कर रहा हूँ वॉइड सेट डेटा नाम से, और मैंने थोड़ा सा function का नाम एकदम सही से लिखता हूँ मैं, सेट डेटा सिंपली। और इसके अंदर मैं करूँगा क्या, इसके अंदर एक पैरामीटर पास कर रहा हूँ लाइक इंटीजर एम ले रहा हूँ मैं सिंपल, ठीक है। और मैं चाहता हूँ कि जो ए के अंदर असाइन हो वो एम की वैल्यू हो, ठीक है। अभी जो मैंने प्राइवेट के अंदर जो ए लिया ना, वो पब्लिक के अंदर जो मैंने एम एक function के अंदर एज ए पैरामीटर पास किया उसकी जो भी वैल्यू होगी वो असाइन हो जाए इस ए के अंदर। सिंपल इस कोड का मतलब इतना सा है, चलो ठीक है। तो गाइज मैं इसी के साथ साथ y को भी मैं यहाँ पे y के अंदर आता हूँ। सिंपल जो हमने y class क्रिएट किया इसके अंदर हम चलते हैं। और गाइज मैं आपको बताऊँ तो सिंपली हमको क्या करना पड़ेगा अभी, अगेन मैं इंटीजर b लेता हूँ सिंपल एक प्राइवेट डेटा टाइप, ठीक है। और इसी के साथ साथ मैं पब्लिकली करता हूँ यहाँ पे सिंपल चल के वॉइड सेट सेट डेटा। अभी गाइज मैं दोनों class के अंदर सेम नाम से function क्रिएट कर सकता हूँ, ठीक है। और मैंने क्रिएट किया भी आप लोगों के सामने।
बढ़िया। इसके अंदर मैं सिंपल जाके करूँगा क्या, इंटीजर सिंपली, और मैं इंटीजर के अंदर एक मैंने यहाँ पे एम एज आर्गूमेंट लिया तो मैं यहाँ सिंपल एन ले लेता हूँ, ठीक है। मैं चाहता हूँ कि बी के अंदर एन की वैल्यू असाइन हो जाए, जो भी हम इसकी वैल्यू पुट करेंगे या जो कॉल करते टाइम, तो वह यहाँ पे सेट कर दूंगा, ठीक है। ये तो बहुत सिंपल था और क्लियर हो गया होगा ये सारी चीज़ें। अब गाइस बात करते हैं यहाँ पे आके सबसे पहले friend Function की। तो मैं यहाँ पे डिक्लेयर कर देता हूँ, declare the friend function simple, ठीक है। तो गाइस अगर आपको friend Function डिफाइन करना है तो सबसे पहले आप लिखते हो friend keyword, F R I N D friend simple, and इसी के साथ साथ मैं वॉइड लिखना आपको सिंपली है ना, वॉइड कीवर्ड ही होता है वॉइड, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ Function सिंपल, ठीक है। और मैं शॉर्ट के अंदर लिख देता हूँ फंक, बढ़िया सिंपल, बढ़िया, ठीक है। और इसी के साथ मैं इसको भी कंप्लीटली कॉपी करके ये जो हमारी सेकंड वाली class है इसके अंदर भी इसको मैं पेस्ट कर लेता हूँ। अच्छा आप मुझे ये बताएं कि वीडियो को पॉज करना है एक बार, आपको सिंपली ये बताओ कि अगर ये friend Function है ये मैं प्राइवेट के अंदर लिख सकता हूँ किसी class के अंदर या फिर पब्लिक के अंदर लिख सकता हूँ, किसके अंदर मैं आखिर लिख सकता हूँ उसको? तो यार इसका आंसर आप गेट्स गेस्ट कीजिए। I hope यार आपने वीडियो को पॉज करके इसको आंसर आपने गेस्ट कर लिया होगा। और मैं आपको बताऊं तो आप कहीं पे भी लिख सकते हैं, ज़रूरी नहीं मैं यहाँ पे लिखूँ, इसी को कंप्लीट कॉपी करके मैं यहाँ पे भी डाल सकता हूँ, कहीं पे भी डाल सकता हूँ, किसी भी class के किसी भी कोने में इसको डाल सकता हूँ, ठीक है। आप कहीं पे भी लिख दीजिए, इसका कोई मतलब नहीं है। बढ़िया रहेगा तो वो बेसिकली फ्रेंड ही किसी class का। तो मैं एज ए क्या करूँगा यहाँ पे friend Function एक्स का एंड वाई का, और राइट, और मुझे वाई इस टाइप से करना था और एक्स मुझे इस टाइप से शॉर्ट के अंदर करना था। इसी के साथ साथ मैं एक्स एंड वाई इस टाइप से पास कर दूंगा। मैंने दोनों class का नाम इसमें एज ए पैरामीटर पास कर दिया, बढ़िया। अब मैं सबसे पहले करूँगा क्या, class के आउटसाइड में इस Function को डिक्लेयर तो कर दिया, अब मैं डिफाइन भी करूँगा। कैसे कर सकते हैं, बहुत ही सिंपल। आप लिखोगे सिंपल वॉइड, जैसे हम सिंपल Function क्रिएट करते थे यार वैसे ही हमको क्रिएट करना, तो वॉइड Function सिंपल है ना, और इसके अंदर मैं चलता हूँ, बढ़िया। इसके अंदर जाके देखो मुझे क्या करना पड़ेगा, इसके अंदर मैं एक्स का जो हमारी एक्स class है इसका एक सिंपल इसका बेसिकली ऑब्जेक्ट क्रिएट कर लेता हूँ। इसका एक्स टाइप का मैं क्रिएट कर लेता हूँ ओ बी वन नाम से, एंड इसी के साथ साथ मैं कोमा दे के सिंपली वाई का कर देता हूँ currently object like O B two, इस टाइप से। बढ़िया। मैं कुछ डेटा को यहाँ पे सम करना चाहूँगा, मैं सम इज लिख देता हूँ और यहाँ पे मैं लिख देता हूँ सिंपली क्या, जो बेसिकली आपका ओ बी वन है, simple O B one dot उसके अंदर वैल्यू असाइन हो जाए सिंपली ए की, जो मेरा पहले वाला ए है, सिंपल इसका, बढ़िया, ठीक है।
और मैं प्लस कर दूंगा इन दोनों को, जो मेरा ओ बी टू है सिंपली डॉट बी को हो जाए। ये जो मेरा बी है इसकी वैल्यू मैं यहाँ पे असाइन कर दूंगा, जो भी यहाँ पे इसकी बी की वैल्यू आती है एन के अंदर उसको मैं यहाँ पे पास कर दूंगा। बढ़िया, और इसी के साथ साथ मैं एंडल भी यहाँ पे पुट कर दूंगा और मैंने यहाँ पे एंडल भी पुट कर दिया। बढ़िया, यहाँ पे एक एरर है और मुझे बता भी चुका है यार विजुअल स्टूडियो कोड की आपको एक एरर मिलती है यहाँ पे, लेकिन सॉर्ट आउट करेंगे इसकी, डोंट वरी। अब गाइज मैं करूँगा क्या, सबसे पहले जो मैं, जो बेसिकली मेरा class है एक्स और वाई, मैं इसका अलग अलग ऑब्जेक्ट क्रिएट करूँगा। सबसे पहले मैं एक्स का एक ओ बी जे वन नाम से ऑब्जेक्ट क्रिएट करता हूँ और वाई का भी मैं करूँगा क्या, सबसे पहले ओ बी जे टू नाम से एक ऑब्जेक्ट क्रिएट करता हूँ, ठीक है। बढ़िया, तो मैं ओ बी जे वन है उसके अंदर मैं क्या करूँगा, जो मेरा सेट डेटा होगा, जो मैंने Function मैंने क्रिएट किया उसको मैं पास कर दूंगा सेट डेटा। इसके अंदर मैं एक रैंडम सी वैल्यू पुट कर देता हूँ लाइक ट्वेंटी एंड इसी के साथ साथ मैं सेमी कॉलन पुट कर देता हूँ। और जो मेरा बेसिकली ओ बी जे टू है इसके अंदर चल के जो आपका क्या होगा सेट डेटा होगा उसमें आप मैं पुट कर देता हूँ सिंपल ट्वेंटी टेन, ठीक है। तो इसका कोड का मतलब मैं अभी आपको बताता हूँ मैंने क्या किया और क्या किया। अभी आप समझो कि ये कोड बस लिखा गया है यहाँ पे और बेसिकली यार काफ़ी लोगों को समझ में आ भी गया होगा ये क्या चीज़ है और बस ठीक है। अब देखना, अब जो Function है, जो मेरा friend Function है, इसको मुझे कॉल करना है। तो यार मुझे friend Function को कॉल करना है तो मुझे इसके अंदर AJ पे आर्गूमेंट भी पास करने पड़ेंगे क्योंकि मैंने डिफाइन करते समय यहाँ पे इसके अंदर पैरामीटर को पास किया है। तो मैं कैसे करूँगा, सिंपली आप नोटिस करना है यहाँ पे देखना, जो बेसिकली आपका Function नाम से कीवर्ड है उसको आप यहाँ पे लिखें एंड मैं जो जो बेसिकली एक्स का और वाई का दोनों क्लासेस इसका ऑब्जेक्ट है वो पास कर देता हूँ। तो ओ बी जे वन है simply and comma O B J simple two है, बढ़िया। और इसको मैं यहाँ पे सिंपली सेव सेव करके थोड़ा सेमीकोलन पुट कर देता हूँ, थोड़ा क्लीन दिखे हमारा कोड। अब गाइज इसके अंदर कोई प्रॉब्लम नहीं, लेकिन एक प्रॉब्लम एरर जनरेट करेगा, ये ए है। और ये क्या एरर है मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले इस प्रोग्राम को रन करता हूँ तो यार आप नोटिस करना, जैसे मेरा प्रोग्राम यहाँ पे चलता है तो मुझे यहाँ पे एक एरर मिलती है। तो यार आप नोटिस कर सकते हो Y has not been declared, all right. अब ये बोल रहा है कि यार ये वाई क्या है, ये वाई मुझे समझ में नहीं आ रहा, कंपाइलर को बेसिकली समझ में नहीं आ रहा कि ये बेसिकली मैं बताता हूँ ये एरर क्यों दिया इसने। ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आपको समझना पड़ेगा कि एरर आया तो आया क्यों। देखो क्या है कि हमने class एक्स को क्रिएट किया सबसे पहले और ये प्रोग्राम एक्स के अंदर चेक करेगा इसकी सारी जो भी कोडिंग की गई है उसको, ठीक है। हम friend Function को डिक्लेयर कर रहे हैं इसके अंदर, तब हम Function कीवर्ड लिख रहे हैं और Function सारी चीज़ें हम लिख रहे हैं, ठीक है। लेकिन हमने एक्स को तो पास कर दिया, ठीक है, बढ़िया, लेकिन ये वाई चेक करेगा इस class के अंदर वाई तो कहीं पे है नहीं, वाई कहीं पे डिफाइन नहीं, डिफाइन भी नहीं किया गया है, वाई तो नीचे है, वो तो नीचे जाएगा ही नहीं। यहाँ पे एक एरर जनरेट कर देगा कि वाई उसको नहीं मिलेगा, तो ये बोल देगा यार वाई इज नॉट डिफाइंड वगैरह वगैरह, तो वो आपको डिफाइन करके बेसिकली एक एरर जनरेट करके दे देगा।
तो इससे टैकल करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे मैं सिंपल चलता हूँ टॉप पे, मैं सबसे पहले यहाँ पे class वाई को भी डिफाइन कर देता हूँ एक बार ऐसे ही, ठीक है। सेव मैं करता हूँ। अब ये ए है, ये ए वाली प्रॉब्लम आपको नहीं मिलती है, देख सकते हो अभी ए के नीचे वो लाइन थी रेड, वो अभी नहीं मिलती है। अभी हमारा प्रोग्राम सिंपल स्वीट है और ये रन हो जाएगा पानी की तरह। प्रोग्राम को मैं चलाता हूँ, कोड को मैं रन करता हूँ यहाँ पे, और नोटिस करना यार आप लोग, मेरा प्रोग्राम चलता है जैसे ही, तो मुझे सिंपली मिलेगा क्या, मुझे मिलेगा सिंपली सम इज थर्टी, सम मेरा इज एंड इसकी वैल्यू मैं यहाँ पे पास कर रहा हूँ तो सम इज थर्टी मेरे पास यहाँ पे आउटपुट आ जाएगा। बढ़िया, आप नोटिस कर सकते हैं यहाँ पे सिंपली सम इज थर्टी मेरे पास यहाँ पे आउटपुट आ चुका है, सिंपल, ठीक है। तो यार ये चीज़ आपको समझ में आ गई होगी अब ये प्रोग्राम कैसे काम कर रहा होता है। आपको बेसिकली मैंने बताया कि सिंपल हमने दो class को क्रिएट किया, एक्स और वाई को, ठीक है। एक्स के अंदर मैंने कुछ data types रखे हैं, कुछ फंक्शंस बनाए हैं पब्लिक के अंदर, ये तो समझ में आ गया होगा, मैं बता रहा हूँ यार काफ़ी दिन से ये चीज़। friend function की बात करते हैं तो फ्रेंड कीवर्ड लिखा जिसको हम इसके मेंबर फंक्शंस को एक्सेस कर सके, class के जितने मेंबर फंक्शंस को एक्सेस कर सके, चाहे प्राइवेट हो चाहे पब्लिक हो, ठीक है, हम इसको एक्सेस कर सके। लेकिन आपको ये सोचना है कि friend function होता है वो किसी class का बेसिकली मेंबर function नहीं होता है, वो उस class का फ्रेंड होता है। अब फ्रेंड के साथ हम प्राइवेट चीज़ें शेयर कर सकते हैं, ठीक है। ये बेसिकली एक सिंपल सा एग्जाम्पल था और मैंने आपको बताया। अब ये दो क्लासेस मैंने डिफाइन किए, class एक्स और वाई। मैं friend function को दोनों के अंदर बेसिकली डिक्लेयर कर रहा हूँ, इसके अंदर भी एंड इसके अंदर भी, और मैं यहाँ पे बाहर डिफाइन कर रहा हूँ इसको, ठीक है। इस बार डिफाइन करने के अंदर मैंने इसको एक्स और वाई दो क्लासेस का आज ये पैरामीटर मैंने पास किया। इसी के साथ मैं इसका एज ए आर्गूमेंट पास करूंगा डिफाइन करते time, X O B one and X का टाइप होगा वो ओ बी टू होगा। सिंपल एक ऑब्जेक्ट है और इसको मैं यहाँ पे डॉट ए की वैल्यू डॉट बी की वैल्यू मैं यहाँ पे प्लस कर रहा हूँ, कैन continue sorry plus कर रहे हैं operator से, ठीक है। और यहाँ पे मेन मेथड के अंदर एक्स जो class है इसका ऑब्जेक्ट क्रिएट किया, वाई एक class है इसका एक सिंपल ऑब्जेक्ट टू क्रिएट किया। ओबीजे वन के अंदर मैंने सेट डेटा क्रिएट किया, मतलब जो मेरा function उसके अंदर मैं कुछ वैल्यू तो प्रिंट करूंगा ना, इंटीजर एम मैं यहाँ पे पैरामीटर दे रहा हूँ तो मुझे आर्गूमेंट भी तो देना पड़ेगा हमको। तो ट्वेंटी मैंने पास किया, वो ट्वेंटी इसके अंदर आया, फिर वो इसके अंदर से हम असाइन कर रहे हैं इसके अंदर, तो अभी इसके अंदर गया और ए मेरा यहाँ पे है तो ए की ये वैल्यू यहाँ पे आ जाएगी ट्वेंटी, ठीक है। अब OBJ two set data ten है सिंपल, तो टेन मैं एन के अंदर पास कर रहा हूँ, यहाँ पे आया, यहाँ पे इसकी वैल्यू आई, ये वैल्यू इसके अंदर असाइन हो गई बी के अंदर, बी का जो बेसिकली आउटपुट है ये आएगा। तो क्या हुआ टेन और जो मेरा बेसिकली ट्वेंटी और टेन कितना हुआ यहाँ पे थर्टी, तो सम इज थर्टी मेरे पास यहाँ पे से आउटपुट आ रहा होता है, ठीक है। और हम इस function को कॉल करते हैं, हम दो इस, दोनों इसका जो ऑब्जेक्ट दोनों class है, इसका जो ऑब्जेक्ट है ना जो मैं बना रहा हूँ ऑब्जेक्ट वन ऑब्जेक्ट टू, इसको मैं यहाँ पे सिंपली पास कर रहा हूँ। तो गाइस इस टाइप से हमारा काम बिहाइंड द सीन हो रहा होता है friend function के अंदर। और बेसिकली आपको friend function समझ में आ गया होगा। इसके रिगार्डिंग कोई भी आप लोगों की क्वेरी है तो मुझे कमेंट करें और कमेंट सेक्शन के अंदर बेसिकली लिखें यार, जो भी आपकी कमेंट होती है तो बहुत ही इंटरेस्टिंग होता है कि मैं बताना चाहूँगा कि आप जो कुछ लिखते हैं तो मुझे पता चलता है कि मुझे इस टाइप की वीडियो बनानी चाहिए। आपको ये चीज़ समझ में नहीं आई, मुझे फिर से एक्सप्लेन करना चाहिए, ये सारी चीज़ें मुझे पता चलती रहती है। तो बस गाइज आपको सी प्लस प्लस सीखते रहिए और, और भी इसके अंदर ऑसम वीडियोज़ आने वाले हैं। तब तक के लिए गाइज आप बने रहिए मेरे चैनल के साथ और thank you guys so much, take care, bye bye.